तो उन्होंने पोन किया स्वामी जी मैं आपसे मिलना चाहता हूँ मैंने कहा मैं जांसन गंज मुहले में हूँ मैं आज आता हूँ सब्जी मंडी में रहते थे जांसन गंज के बगल में सब्जी मंडी है मैं उनकी तरब जब मुडा तो एक गली है अब शाह गन सब्जी मंडी में वो अब electronic market हो गई है उसमें आगे चलकर के सौधागर की मस्जिद आज भी है परती सौधागर की मस्जिद के सामने चूड़ी की दुकान थी उपर छज्जे पर एक मुस्लिम सज्जन एक काँच के गिलास में कुल्ली कर रहे थे मैं इनी कपड़ों में था थोड़ी दूर एक पचास गज़त दूर रहे गया उन्होंने हमको देखा हमने उनको देखा और जब थोड़ा और नस्दीक गया तो उन्होंने कुल्ली करना रोक दिया मैंने सोचा कि इन्होंने इसलिए रोक दिया है कि कुल्ला थूकेंगे तो चीट पड़ जाएगी और सौधागर की मस्जीद यानि उन्हीं के मकान के ठीब बगल से उचाई से रास्ता था सेयद इक्राम हुसेन के घर जाने का तो जैसे ही मैं उधर से मुड़ा उसके नीचे आया उन्होंने मेरे उपर पूरक-पूरा लियाओ तो वो आए कहने लगा ये वो हमको त्रिपाठी जी कहते थे त्रिपाठी जी ये कैसे हो गया मैंने कहा कि ऐसा है वो सौधागर की मस्जीद के सामने जो चूड़ी की दुकाने उपर उन्होंने कहा कि आपने कुछ कहा नहीं मैंने कहा अगर मार खाना होता तो कहते वो इसलिए तो उनोंने कहा किया था तो कहने का मतलब भी है कि एक हज़त मुहम्मद स्लिल्लाव अलेहिवसल्म जो अपने उपर कुड़ा फेखने वाली का हाल चाल लेने गए और दूसरे वो सजन जिनोंने मुझे ये समझ करके कि गहर मुसल्माने मेरे उपर पान का कुली थोगती तो ऐसे लोग नादानी से ऐसे लोगों को माफ कर देना चाहिए पहले मैंने जरूर ये समझाता कि यहीं इसलाम है यही मैंने बताया की कुछ लोगों के अखलाक की वजए से दा किता हिस्टिया आप इसलामी टेडिजियम लिखे थी मैंने सोचा था ही इसलाम हे लेकिन जब वास्त्तु कि इसलाम को जाना हजजत मुहमाना भी ङाहिश गाना जब कुरान को जाना कि कथनी और करनी दोनों के खिराद के काम करते हैं मैं समझता हूँ कि आप की कथनी और करनी के हिसाब से अगर दुनिया चले तो सारी दुनिया में अमन चैन हो जाए इससे बड़ा सत्य धर्म इससे बड़ी इंसानियत और कोई हो यह नहीं सकती जितनी की बड़ी इंसानियत इसलाम में मौजूद है हजजद मुहम्मद صلی اللہ علیہ وسلم की कथनी और करनी में मौजूद है एक बार मैं अपने हिंदु भाईयों को बताऊं कि एक बार हजजद मुहम्मद صلی اللہ علیہ وسلم से एक सज्जन ने कहा कि एए अल्ला के रसूल अपने विरोधियों के लिए कि बद्दुआ कीजिए और उन पर लानत भेजिए अलाह के रिसूल सलौ अलाह उल्हेछ руками ने कहा कि मुझे अलाह ने किसी के लिए बद्दुआ देने के लिए किसी पर लानत भेजने के लिए नहीं भेजा, रहमत के लिए भेजा है اور قرآن मجедь में اللہ کا आदेस मौझूद था قرآن मجедь की सूरा 21 आयत नंबर 107 में है कि उह मुम्मद हमने तुम को सारी दुनिया के लिए रहमत बना कर बेजा है केवल मुसल्मानों के लिए नई सारी दुनिया के लिए रहमत यानि दयालू बनाआकर भीजा है अल्लाह के रसूल सल्लाह applis कुराइब को अपने करमों में उतार चुके थे उसी के हिसाउब से चल लए थे उन्हों आपने फरमाया कि मुझे किसी के लिए बद्दौा देने के लिए किसी के लिए लानत भेजने के लिए रही बलकि दया के लिए भेजा गया है एक बार आप ने फरमाया कि अपने भाई के लिए चाहे वो जालिम हो या अपने भाई की मदद करो चाहे वो जालिम हो या मजलूम आप से पूछा गया एए अल्ला के रसूल अगर मेरा भाई मजलूम है तो तो हम उसकी मदद करना जानते हैं लेकिन अगर वो जालिम हो जाए तो किस तरीके से मदद करें आप बताएए आपका हुक्म है आपका हुक्म सराखों पर लेकिन बताईए कि किस तरीके से उसकी मदद करे आपने फरमाया उस जालिम के हाथ पकर लो यानि उसको जुल्म करने से रोक लो और उसको दोज़क की आख से बचा लो ये उसकी मदद करो ये थे अल्ला के रसूल आपने एक बार फरमाया आप मैं अगर हिंदु भाईयों को बताऊं अगर कोई मीडिया के लोग हो तो समझने कि इसलाम को देसदगर्दी से जोड़ना बिलुकुल वैसे ही है जैसे कहना कि सूरज पूलब से नहीं पच्छिम से निकलता है इसलाम आया है दुनिया में आतंगवाद को मिटाने के लिए जो मजहब जिस मजहब ने सबसे ज़्यादा आतंगवाद को सहा जिस मजहब के अमतिम पेगंबर हजद मुहम्मद ने सबसे ज़्यादा आतंगवाद सहा और आतंगवाद अम्तिम समय तक वो आतंगवाद से लड़ते रहे आपने कभी भी किसी भी तरीके से किसी भी इनसान का दिल नहीं दुखाया कभी भी किसी से कडाई से बात नहीं की ऐसे मज़ब को आप आतंगवाद से कैसे जोड़ सकते है ये पूरी दुनिया में इसलाम के साथ साजिस है ये साजिस इसलिए हो रही है क्योंकि इसलाम के प्रवाह को रोकने का प्रयास किया जा रहा है इसलाम को फैलने से रोकने का प्रयास किया जा रहा है सच्चा धर्मगर फैलता है तो ये सबसे बड़े धर्म की बात, सबसे बड़ी अच्छी बात है और इसमें हमको कहने में कोई भी संकोच नहीं है कि इस तरीके की साजिस की जड़ हिंदुस्तान में नहीं बाहर मौजूद है यहां अगर साजिस होती है, वो तो नेताओं की साजिस है क्योंकि वो डिवाइड और रूल की पालिसी से अपने मतलब के लिए काम करते हैं लेकिन धार्मिक साजिस यहां पर नहीं इसकी जड़े बाहर मौजूद है यह हिंदु भाईयों को समझना चाहिए तो एक बार अल्ला के रसूल सल्ल लाई जगड़ा करने वाला आदमी है जो हर समय लड़ाई जगड़ा करे वो अल्ला के लिए सबसे बुरा है यह अल्ला के रसूल सल्ल लाई जगड़ा करने वाला आदमी है कि प्रोसी के लिए जो है मुसलमान कराब inhib है प्रोसियों के लिए मुसलमानों के लिए जो आदेस है उससे ब्डा उससे अच्छा आदेस कहीं हो ही नहीं सकता अधला के रसूल सुनल अले लगीassemb YES ने फरमाया कि अल्ला की कसम गो मुसलमान नहीं आपसे पूछा गया पूछा जिससे उसका परोसी परैसान हो अईसा मुसलमान कैसे दह्षत गरदी में सामिल हो सकता है ऐसा मुसल्मान कैसे किसी के उपर अन्याय कर सकता है एक आप से पूछा गया कि इंसानियत की सबसे बड़ी मिसाल आप से पूछा गया कि ए अल्ला के रसूल कौन सा इसलाम सबसे अच्छा है अगर मुझसे पूछा जाता तो मैं बड़ा लंबा चौड़ा व्याख्यान देता बड़ी फिलास्पी की बात करता अल्ला के रसूल सल्ला लाव लेसलम तो अल्ला के रसूल आपने बड़ा सीधा छोटा सा जवाब दिया जो इंसानियत में सबसे उपर है आपने कहा कि भूखे को खाना देना सबसे बड़ा इसलाम है भूखे को खाना देना और जान पहचान और गैर जान पहचान दोनों को सल्लाम करना भूखे को खाना देना इससे बड़ी इंसानियत कोई नहीं है और जान पहचान अगर हम जानते हैं कि फलाने इनका नाम अयूब सहाब है चलिए मुसलमान है चलिए सलाम हमने किया और गेर जान पहिचाल हम जानते नहीं जिसको हम जानते नहीं तो उसका हम तो मजहब भी नहीं जानते उसको भी सलाम करो इस से बड़े साम प्रदाइक सद्भाव तो इससे बड़ी इंसानियत की बात और क्या हो सकती है ये कहा जाता है कि मुसल्मान के लिए मैं पहले मैं भी कहता था मैं जब भरमिता कहता था मुसल्मानों के लिए इंसान वही है जो मुसल्मान है बाकी सब इंसाने नहीं है मैं कहा करता था लेकिन ये मेरी गलत प्रहमी थी क्योंकि मैं इसलाम को नहीं जानता था माफ करिये जिस इसलाम की मैं बात कर रहा हूँ जिन बडाईयों को मैं कह रहा हूँ वो केवल इसलाम के लिए कर रहा हूँ बडाई इसलाम की है, मुसल्मान की नहीं है ये मैं दावे के साथ कहता हूं क्योंकि कुछ मुसल्मानों का अखलाग इसलाम से ठीक उल्टा है इसी वज़े से आज इसलाम की छवी खराब हो रही है लेकिन ऐसी बात नहीं है कि इसलाम में मुसल्मान अच्छे रहे बहुत अच्छे एक से एक अच्छे मुसल्मान है और उन्ही अच्छे मुसल्मानों की वज़े से आज भी इसलाम आगे जा रहा है और हमने जब इसलाम का मुताला किया तो मैंने पाया कि सनातन वैदिक धर्म और इसलाम में जितनी नजदी की है किसी में नजदी की नहीं है इसलाम कहता है अल्लाह यानि